अनन्द रूपा की रसी खोलते हुए उसकी बाते सुन रहा था रूपा की बात सुनकर आनन्द सोच में पड़ गया उसे समझ नहीं आया कि आखिर काकी को रूपा से क्या काम आनन्द ने रूपा से पूझा कुसम का समझ आता है कि वो तुमारी सौतेली भाबी है लेकिन आखिर काकी को तुमसे क्या काम आनन्द का ये सवाल सुनकर रूपा चौग गई उसने तुरंट कहा अगर तुम काकी के आदमे नहीं हो तो कुसम के बारे में या मेरे बारे में कैसे जानते हो आखिर कौन हो तुम आनन्द ने कहा तुमारे रस्ती खुल गई है यहां से मैं तुम्हें बाहर छोड़ देता हूँ रूपा कुरसी से खड़ी होकर बोली लेकिन मुझे मेरे सवाल का जवाब नहीं मिला आखिर तुम हो कौन मेरे बारे में इतना कुछ कैसे जानते हो और तुम इस हवेली में क्या कर रहे हो आनन्द बिना कुछ कहे रूपा को हवेली से बाहर ले जाने लगा रूपा बस आनन्द को ही देखे जा रही थी उसने मन ही मन कहा आखिर ये कौन हो सकता है और इसे कैसे पता कि मैं यहां पर हूँ आनंद रूपा को हवेली के पीछे वाले दर्वाजे से हवेली के बाहर ले आया उसने आगे रास्ता दिखाती हुए कहा इस जंगल से होते हुए तुम सीधे मार्किट पहुँच जाओगी ये शॉर्टकट है और यहां से निकल कर सीधे अपने भाई के पास जाना रूपा आनंद की बादों पर हामी भड़ते हुए वहां से जाने लगी तभी उसने एक बार और आनंद से बात करने की कोशिश की और कहा कम से कम अपना नाम तो बता कर जाओ आखिर तुमने मेरी जान बचाई आनंद ने मुस्कुराती हुए कहा मेरा नाम आनंद है किसी भले दिन मुझे याद करना रूपा ने मन ही मन आनंद का नाम दोहराया आनंद और वहां से तुरंद निकल गई रूपा के जाते ही आनंद ने मन ही मन सोचा माजरा कुछ समझ नहीं आ रहा है अब आखिरकार काकी को रूपा से क्या काम कुछ तो बात है जो काकी छुपा रही है हमसे मुझे सबसे पहले इसके बारे में जाकर सुहाना को बताना होगा और साथ ही उसे कुसम के बारे में भी बताना होगा जहां एक तरफ हवेली के बाहर आनंद काकी और रूपा को लेकर परेशान था, तो वहीं दूसरी तरफ, लॉज में सुहाना और आदित्यर रूपा को ढूनने निकलने वाले थे, जैसे ही सुहाना आदित्यर के केबिन से निकली, उनकी मुलाकात काकी से हुई, अचानक काकी को देख सुहाना घबरा गई, उसने मन ही मन सोचा, कहीं काकी को कहार जा रही हूँ और मैं शाम तक लोटाऊंगी, बस ये मत पूछना कहां और क्यों, क्योंकि मैं भी नहीं पूछ रही तुमसे। मारते हुए कहा, आखिर तुम्हें काकी के मूँ लगने की क्या सरूरत है। आदित्यबाद समालते हुए बोला, अरे सुहाना, उन्हें हम पर शकना हो जाए, इसलिए मैंने पूछ लिया, हमें उनके सामने नॉर्मल बनना है, ताकि उन्हें शकना हो जाए। आदित्यबाद समालते हुए बोला, खुद को समालो सुहाना, अपने गुस्से को बचा कर रखो, अभी हमें रूपा को ढूनना है। आदित्य और सुहाना लौट से निकल कर सीधे मंदिर पहुच गए, लेकिन मंदिर के आसपास भी उन्हें रूपा नजर नहीं आई। मंदिर के आसपास के लोगों से भी दोनों ने रूपा के बारे में पूछा, लेकिन किसी ने भी रूपा को वहां नहीं देखा। आदित्य कुछ कह पाता, अचानक से वहां उनके सामने आनंद आ गया। यूँ अचानक आनंद को देख, आदित्य और सुहाना दोनों ही चौक पड़े। सुहाना ने ज्छलाते हुए कहा, तुम यहां क्या कर रहे हो आनंद? आनन्द हडबडाते हुए बोला मुझे पता है सोहाना तुम मेरी किसी भी बात पर यकीन नहीं करोगी लेकिन ये जानना तुम्हारे लिए बहुत जरूरी है और आदित्या तुम्हारे लिए भी आदित्या को कुछ समझ नहीं आया उसने कहा ऐसी क्या बात है जो मुझे जानना जरूरी है और वो जो भी बात है हम अभी बहुत परिशान है तुम प्लीज किसी और टाइम आना अभी हमारे पास वक्त नहीं है तुम्हारी बातों के लिए आनन्द आदित्या की तरफ मुड़ा और उससे बोला ये तुम्हारे लिए जानना बहुत जरूरी है आदित्या बात तुम्हारी बेहन और तुम्हारी बीवी की है रूपा और कुसम के बारे में सुनकर आदित्या चौग गया उसने आनन्द से कहा कि तुम क्या बगपास किये जा रहे हो तुमसे तुम्हारी जिंदगी सम्हाली नहीं गई आदित्य के कंधों पर हाथ रखते हुए कहा मेरी बात तो सुनो आदित्य मैं तुम्हारी भलाई के लिए कह रहा हूँ आदित्य ने तुरंत उसका हाथ हटाते हुए उससे कहा तुम अपनी भलाई पर ध्यान दो उसी में तुम्हारी भलाई है मेरा और सुहाना का पीछा छोड़ दो मैं वैसे भी रूपा को लेकर परेशान हूँ रूपा का नाम सुनकर आनंद चौक गया उसने तुनंद कहा रूपा अभी तक घर बापस नहीं लोटी? वो तो कब के निकल चुकी थी हवेली से? आनंद की ये बात सुनकर आदित्य आनंद को अपनी तरफ खीच कर बोला तुम रूपा को जानते हो? कैसे? तुमने रूपा को हवेली में कब देखा? सच बताओ आनंद कहा है रूपा? आनंद आदित्य और सुहाना को सब कुछ बताता है कि कैसे उसे रूपा एक हवेली के बंद कमरे में मिली और कैसे उसने रूपा को वहां से छुड़ाया आनंद की बातों पर आदित्य को जरा भी भरोसा नहीं हुआ उसने गुस्से में आनंद से कहा सच सच बताओ आखिर तुमने मेरी बेहन के साथ क्या किया है अगर उसे कुछ भी हुआ तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा आनंद ने सुहाना के तरफ देख कर कहा ये शायद मुझ पर विश्वास नहीं कर रहा लेकिन तुम मेरी बात सुनो यहां बहुत कुछ हो रहा है जिसके बारे में मुझे भी नहीं पता और सबसे बड़ी बात ये कि कुसुम एक दायन है कुसुम के बारे में सुनकर सुहाना के होश उड़ गए उसने हकलाते हुए कहा ये ये तुम क्या कह रहे हो आनंद लेकिन इससे पहले आनंद आगे कुछ कह पाता आदित्या आनंद पर तूट पड़ा दोनों के बीच हाता पाई होने लगी सुहाना को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो किस पर भरोसा करे आनंद पर या आनित्या पर उसने मन ही मन सोचा क्या आनंद सच कह रहा है क्या जैसे इसने मुझे सुभा सरपंच के आदमियों से बचाया वैसे ही इसने रूपा की भी जान बचाई या फिर ये इसका कोई नया नाटक है और क्या कुसम एक डायन है ये हो क्या रहा है इससे पहले हाता पाई बढ़ जाती सुहाना ने आनंद को हटाते हुए कहा बस करो आनंद अब जो भी होगा उसे हम देख लेंगे तुम यहां से जाओ आनंद ने सुहाना की तरफ बढ़ने की कोशिश की लेकिन आदित्य बीच में आ गया आनंद ने सुहाना की तरफ देखते हुए कहा ठीक है मत करो यकीन मेरी बातों पर लेकिन एक दिन तुम मानोगी सुहाना ने आदित्य को समझाते हुए कहा आदित्य आनंद की बातों पर ध्यान मत दो अभी हमें बस रूपा को ढूनना है बस वही याद रखो आदित्य सुहाना की बात से सहमत था और दोनों वहां से निकल पड़े दोनों मंदर से मार्केट पहुँच गए थे आज मार्केट में ज्यादा भीड थी जैसे मानो कोई मेला लगा हो इस भीड में रूपा को ढूनना ना मुमकिन था लेकिन फिर भी आदित्य सुहाना रूपा की तस्वीर लिए मार्केट में हर किसी से पूछने लगे लेकिन मार्केट में भी किसी ने रूपा को नहीं देखा था कुछ देर मार्केट में भटकने के बाद आदित्य और सुहाना एक पेड के नीचे आकर बैठे सुहाना कुछ परेशान सी थी उसने जिजकते हुए कहा आदित्य रूपा का तो कोई अता पता नहीं है मुझे बहुत डर लग रहा है वो कहां होगी आदित्य ने मन ही मन सोचा नहीं मैं रूपा को खो नहीं सकता मैं उसे हर हालत में ढूण कर ही रहूंगा सुहाना ने आदित्य को जंजोरते हुए कहा आदित्या मैं तुमसे पूछ रही हूँ, जवाब दो इससे पहले आदित्या कुछ कह पाता अचानक मार्किट में हलचल होने लगी आदित्या ने भीड की तरफ देखते हुए कहा अरे ये हलचल कैसी? अभी कुछ देर पहले तो सब कुछ ठीक था तुमने कुछ देखा सोहना? सोहना ना में सरहिलाते हुए भीड की तरफ देखती रही तब ही अचानक से आसपास का माहौल बदलने लगा आस्मान में बिनमौसम बादल छाने लगे और आसपास का तापमान भी गिरने लगा ये देखकर सुहाना का दिमाग खौफ से भर गया उसने धीरे से कहा नहीं ऐसा नहीं हो सकता मार्कित में सब के सामने कैसे आदित्यों को सुहाना की बाते समझ नहीं आई उसने सुहाना से पूछा तुम्हारा मतलब क्या है सुहाना? मैं कुछ समझा नहीं, सब के सामने? सुहाना ने आदित्या को हैरानी के साथ देखते हुए कहा आदित्या यू बिन मौसम बदलना और यू अचानक तापमान का गिरना ये सिर्फ एक ही के आने का संकेत है सुहाना की बात सुनकर आदित्या की आँखे भटी की भटी रह गई उसने हकलाते हुए कहा तुम्हारा मतलब वो डायन है? जैसे ही आदित्या ने डायन का नाम लिया आस्मान में एक भयानक हसी की आवाज बोन जुठी जिसे सुनकर आदित्या के साथ सुहाना ने तुरंता आस्मान की तरफ देखा और जो कुछ उसने देखा उसे उस पर यकीन नहीं हुआ आस्मान में एक औरत अपनी लंबी काली चोटी लहराते हुए दिन दहाडे सब के सामने हस रही थी उस डायन की सुर्क लाल आखे आस्मान में सितारे की तरह चमक रही थी वहाँ खड़े सब लोग डायन को देख कर बॉक ला गए दरके मारे लोग इधर उधर चीकते चुलाते हुए भागने लगे तभी उस डायन ने चुलाते हुए कहा पतुल बाड़ी के बासियों अब तुम्हारा समय आ चुका है जैसे ही उस डायन ने ये कहा आसपास के सारे काले बादल गरजनी लगे जैसे डायन की बातों से वो भी काप गए हो उस डायन ने आगे कहा आज मैं तुम्हें बताऊंगी कि जो कोई हमारे रास्ते में आएगा उसका ज्या होगा ये बात सुनकर सुहाना और आदित्या के हाथ पैर ठंडे पड़ गए तब ही अचानक से सुहाना के मन में खयाल आया और उसने तुरंथ आदित्या से पूछा रूपा जैसे ही सुहाना ने ये कहा मानो जैसे उस डायन ने सुहाना और आदित्या की बाते सुन ली हो उस डायन ने मुस्कुराते हुए कहा इसको तो नहीं ढून रहे ना तो आदित्या ने तुरंथ आस्मान की तरफ देखा और दो कदम पीछे हट गया आदित्या को देख सुहाना की नजरे भी आस्मान की तरफ पड़ी आस्मान में उस डायन में अपनी लंबी काली चोटी के सहारे रूपा को जकर कर रखा था आस्मान में रूपा को देख कर आदित्या की जोर से चीख निकल गई रूपा आदित्य के हाथ पैर ठंडे पर चुके थे और वो बॉकलास आ गया था उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो किस तरह से रूपा को उस डायन से बचाए सुहाना वहां खड़ी सब कुछ देखते हुए कुछ नहीं कर पा रही थी तब ही उस डायन ने हसते हुए कहा चुप चाप तुम लोग अपना काम करते तो शायर आज का दिन तुम्हें देखना ही नहीं पड़ता उस डायन की भयंकर हसी पूरे पुतुलबाडी में गूंच रही थी वहां खड़ी भेड बक्रियां सब इधर से उधर भागने लगी इसके साथ ही वो डायन रूपा को अपनी चोटी से जकरने लगी हवा में रूपा किसी तितली की तरह चटपटा रही थी नीचे खड़े आदित्या से अपनी बेहन की ये हालत देखी नहीं जा रही थी तब ही आदित्या ने गिरगिडाते हुए कहा लेकिन आदित्या भूल गया था कि वो एक डायन के सामने गिरगिडा रहा था गिरगिडाहट इंसानों को कमजोर बना सकती है लेकिन डायन जैसी बुरी शक्तियों को उतना ही ताकतवर क्योंकि एक डायन के लिए इंसानों का डर ही उनकी ताकत है डायन ने हस्ते हुए कहा अब तुम सब देखो कि क्या होता है इस डायन से पंगा लेने का अंजाम इतना कहतर गुडायन रूपा को हवा में उपर नीचे उचानने लगी और तभी अचानक से उस डायन के दाहिने हाथ के नाखून खुद बखुद लंबे हो गए उसने अपने हाथ को हवा में लहराते हुए सीधे रूपा के सीने में कार दिया जिसके साथ ही रूपा की छींक निकलते ही धम गई। उसे एक पल के लिए आदित्य की धरकनों ने मानो उसका साथ छोड़ दिया और सुहाना अपनी जगाद जम सी गई। और इसके बाद सब कुछ इतना जल्दी हुआ कि किसी को कुछ समझ ही नहीं आया। रूपा की वो हालत देखकर गाउं वाले सारे दहशत में आ गए। सब अपनी अपनी जान बचाने के लिए वहाँ से भागने लग गए। उस डायन में हसते हुए रूपा को आसमान से नीचे गिरा दिया और हवा में कहीं भायपसी हो गई। रूपा की मौत अपनी आखों के सामने देख आदित्य सुध बुद्ध खो बैठा। वो बिना कुछ कहे वही नीचे जमीन पर बैठ कर रूपा की लाश को देखे जा रहा था। सुहाना को अब भी यकीन नहीं हो रहा था कि जो रूपा कल तक उसके साथ थी आज वो इस दुन्या में नहीं रही और सबसे बड़ा सद्मा आदित्या को लगा था। सब अब गाउं में डायन का रात चलेगा इससे पहले जितने भी कतल हुए क्या उस डायन नहीं किये थे। और इसी के साथ सारे गाउं वाले धीरे धीरे करके अपनी अपनी टिपनी देने लगे। सुहाना और आदित्या बिना गाउं वालों की परवाह किये बस रूपा को देखे जा रहे थे। जहां मार्किट में एक तरफ सरे आम रूपा की मौत एक डायन के हातों हुई वहीं दूसरी तरफ इन सबसे दूर कुसुम के घर पर काकी आई थी। काकी को अच्वानत देख कुसुम ने उनसे कहा अप इस वक्त यहां कोई खास वज़ा। काकी अंदर आते हुए मुस्कुराने लगी। उन्होंने कहा वहीं वज़ा जिसमें तुम्हारी दिलचस्पी छाई है। तुम्हारा काम हो गया। काकी की ये बात सुनकर कुसुम की खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं रहा। उसने काकी से पूछा। क्या आपका मतलब आपने रूपा का काम तमाम कर दिया। यूँ समझ लो हम दोनों का मकसद एक ही था। काकी ने कुटिल मुस्कान के साथ कहा। और रूपा की मौत के साथ ही जो चिंगारी मुझे लगानी थी वो मैं लगा चुकी। अब बारी है आग लगाने की। तैयार हो जाओ कुसुम अब हमारे अच्छे दिनाने वाले हैं। काकी की बात सुनकर कुसुम के चहरे पर वही कुटिल मुस्कान चा गई। तभी काकी ने कुसुम से कहा। जब हमारा मकसद एक ही है तो क्यों ना हम हाथ मिला लें। तुम मेरे मकसद में मेरी मदद करो और मैं तुम्हारी हवेली तुम्हें वापस लोटा दूँगी। काकी की बात सुनकर कुसुम के चहरे पर एक अलग सी चमक नजर आई। आखिर क्या करेगी सुहाना रूपा की मौत के बाद क्या सुहाना काकी को अपने मकसद में काम्याब होने से रोप पाएगी क्या कुसुम और काकी मिलकर काम करेंगे जानने के लिए सुनते रहिए दियोना सिर्फ पॉकेट एफम एप पर